चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड के इतिहास के अंतर्गत उत्तराखंड का परमार राजवंश पार्ट फोर। आज ये परमार राजवंश से जुड़ी प्रश्नोत्तरी का अंतिम पार्ट है, इसमें भी हम देखेंगे कुछ प्रश्न। तो हमारा पहला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह और फतेह शाह के मध्य कौन सा युद्ध हुआ? तो परमार शासक फतेह शाह और सिख गुरु या दसवें गुरु कहें गुरु गोविंद सिंह के मध्य एक युद्ध हुआ था सीमा विवाद के कारण। तो कौन सा युद्ध हुआ था? तो ये था भंगाड़ी का युद्ध। अगला, परमारों ने तिमासी नामक सिक्का किस धातु का चलाया? तो परमारों का एक सिक्का हमें प्राप्त हुआ है तिमासी, तो वो किस धातु से बना हुआ था? तो इसका सही आंसर है चांदी। अगला प्रश्न, नालागढ़ के युद्ध में कौन सा परमार राजकुमार वीरगति को प्राप्त हुआ? तो नालागढ़ आज के देहरादून में है और यहाँ पे गोरखाओं और परमारों के मध्य जो युद्ध हुआ तो इसमें से कौन सा परमार राजकुमार वीरगति को यहाँ पर प्राप्त हुआ? तो यहाँ है, इसका सही आंसर है पराक्रम शाह। अगला प्रश्न, बगवाली पोखर का युद्ध कब हुआ? तो बगवाली पोखर का जो युद्ध हुआ वो कब हुआ? तो इसका सही आंसर है सत्रह सौ उनासी और ये हुआ था जब ललित शाह ने कुमाऊं पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न, मौलाराम ने किस परमार को महाप्रचंड भुजदंड कहा? तो मौलाराम ने अपनी पुस्तक में एक परमार शासक को महाप्रचंड भुजदंड की उपाधि दी, तो वो परमार है महिपति शाह, जिनको मुगल लेखकों ने अखड़ राजा भी कहा है। किस यात्री ने अपने यात्रा वृत्तांत में अठारह अठारह सौ तीन के भूकंप का जिक्र किया? तो 1803 में गढ़वाल में एक भीषण भूकंप आया जिसने गढ़वाल राज्य को बहुत क्षति पहुंचाई। तो देखेंगे किसने इनमें से इस भूकंप का जिक्र अपनी पुस्तक या यात्रा वृत्तांत में किया। तो ये किया था हॉल्डविक ने। बाकी जो तीन हैं वो अलग अलग लोग हैं। अजवेरो महिपति शाह के समय उत्तराखंड आए या श्रीनगर आए, विलियम फिंच मान शाह के समय श्री श्रीनगर आए, तो हॉल्डविक ने जिक्र किया। अगला प्रश्न, गोरख पंथ के ग्रंथ सांवरी में आदिनाथ नाम से किसको संबोधित किया गया है? तो गोरख पंथ से के से संबंधित है एक ग्रंथ सांवरी ग्रंथ, तो इसमें किस परमार शासक को आदिनाथ कहा गया है? तो इसका सही आंसर है अजयपाल। अगला प्रश्न, कुमाऊं पर गोरखा आक्रमण कब हुआ? तो गोरखाओं ने कुमाऊं पर कब आक्रमण किया? तो इसका सही आंसर है सत्रह सौ नब्बे। अगला प्रश्न, धारसील अभिलेख किस परमार से संबंधित है था? तो हम इस क्वेश्चन को एक बार देख चुके हैं कि धारसील अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है। तो इसका सही आंसर था उखीमठ से। उखीमठ रुद्रप्रयाग की एक तहसील है। और किस शासक का ये है? तो इसका सही आंसर होगा इन चारों में से अनंतपाल। अगला प्रश्न, किस परमार ने रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग में अपना शरीर त्याग किया? तो एक ऐसे परमार थे जिन्होंने राजगद्दी छोड़कर देवप्रयाग मंदिर में अपना शरीर को त्याग किया, तो वो थे इन चारों में से जयकृत शाह। ये प्रद्युमन शाह के बड़े भाई थे।
नंदी किसका सेनापति था? तो एक सेनापति थे परमार राजवंश में नंदी, तो वो किसके सेनापति थे? तो इन चारों में सही आंसर है मानसा। मानसा का एक अन्य प्रमुख सेनापति था खतुड़वा। मौलाराम का जन्म कब हुआ? तो प्रसिद्ध लेखक कहें या चित्रकार कहें, मौलाराम का जन्म सत्रह सौ तैंतालीस में हुआ। अगला प्रश्न, ललित शाह ने किसे कुमाऊं के सिंहासन पर बैठाया? तो ललित शाह ने जब कुमाऊं को विजित किया बगवाली पोखर के युद्ध के बाद, तो इन्होंने इन्होंने किसे गद्दी पर बैठाया? तो इन्होंने अपने बड़े पुत्र को नहीं बल्कि छोटे पुत्र, दूसरे दूसरे नंबर के पुत्र प्रद्युमन शाह को गद्दी पर बैठाया। जयकृत शाह इसके बाद श्रीनगर की गद्दी पर बैठे। रणचुलाहाट का युद्ध किस किस के मध्य हुआ? तो एक युद्ध हुआ रणचुलाहाट का युद्ध, तो किस किस के ये मध्य हुआ? तो ये हुआ था प्रदीप शाह और देवीचंद के मध्य। अगला प्रश्न, गोरखों ने लंगूरगढ़ पर कब आक्रमण किया? तो गढ़वाल का एक गढ़ था पौड़ी में, लंगूरगढ़, चमोली पौड़ी की सीमा पर। तो इस पर गोरखों ने कब आक्रमण किया? तो 1780, सत्रह सौ इक्यानवे, सत्रह सौ पचानवे या 1790। तो सत्रह सौ इक्यानवे इक्यानवे में, क्योंकि सत्रह सौ नब्बे में कुमाऊं पर आक्रमण किया और अगले ही वर्ष लंगूरगढ़ पर आक्रमण किया। यहाँ पर गोरखा और गढ़वाल के मध्य युद्ध हुआ। किस परमार की मृत्यु पर उसके साथ उसकी साठ रानियां सती हुई थी? तो किसी यात्री ने ये हमें यात्रा वृत्तांत में अपने बताया कि एक परमार की मृत्यु पर उसकी साठ रानियां सती हुई थी, तो वो परमार है श्याम शाह। अगला प्रश्न, किस परमार ने गोरखपंथ को अपनाया था? तो हम देख चुके हैं गोरखपंथ के सांवरी ग्रंथ में आदिनाथ कहा गया है अजयपाल को, तो अजयपाल ने ही गोरखपंथ को अपनाया था और ये अपनाया था कप्पू चौहान के साथ युद्ध के बाद। किसने कनकपाल को भोगदत्त कहा? तो बद्रीदत्त पांडे, एटकिंसन, वॉल्टन और हरिकृष्ण रतूड़ी में से एक ने कनकपाल को भोगदत्त भी कहा, तो वो है एटकिंसन। अगला प्रश्न, इक्यावनी बावनी का अकाल कब पड़ा? तो गढ़वाल क्षेत्र में एक अकाल पड़ा, इक्यावनी बावनी का अकाल, तो ये अकाल पड़ा था सत्रह सौ चौरानवे और पचानवे में। इसे इक्यावनी बावनी किस इसलिए कहते हैं क्योंकि उस समय विक्रमी संवत अठारह सौ इक्यावन और बावन चल रहा था। खुड़बुड़ा का युद्ध कब हुआ? तो खुड़बुड़ा के युद्ध में परमार पूर्ण रूप से पराजित हुए और उन्हें गढ़वाल से खदेड़ दिया गया गोरखाओं द्वारा। तो ये युद्ध हुआ था चौदह जुलाई अठारह सौ चार को देहरादून के खुड़बुड़ा मोहल्ले के आसपास। तो ये था आज का हमारा अंतिम भाग परमार राजवंश से संबंधित।